अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपका टीचर imran और आज हमारी है क्लास नंबर 14 है और आज हम देखेंगे Swatches. नाउ Swatches हमारे पास तीन तरह के होते हैं। एक होता है आपका सॉलिड कलर के Swatches, दूसरे होते हैं आपके पास ग्रेडियंट के Swatches और तीसरे होते हैं पैटर्न Swatches. पैटर्न Swatches को थोड़ा सा डिटेल में मैं समझाना चाह रहा हूँ इस वक्त और लेट्स स्टार्ट, आइए देखते हैं। सो लेट्स से मैं एक बॉक्स यहाँ पे बना रहा हूँ और आप लोगों ने अभी तक के जो अपने कलर्स के लिए ऑप्शंस देखे हैं वो ये देखे हैं कि यहाँ से एक तो डबल क्लिक करके आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, प्लस आप यहाँ से कलर्स ले सकते हैं और इन कलर्स के स्लाइडर्स को ओपन करने के लिए आप यहाँ से शो ऑप्शंस करते थे, राइट। सो ये तो आपके पास कलर्स के दो तीन ऑप्शंस हैं। एक और ऑप्शन आप लोगों ने यकीनन देखा होगा, ये Swatches. सो आज हम देख रहे हैं इसको, Swatches को, ठीक है। सो Swatches में होता क्या है, जिस तरह मैंने बताया आप लोगों के पास तीन कलर्स, तीन तरह के Swatches होते हैं। एक आपके सॉलिड कलर के Swatches जो ये वाले हैं, एक आपके पास होता है ग्रेडियंट्स और एक होता है आपके पास पैटर्न। नाउ पैटर्न को हम थोड़ा सा डिटेल पे खुद अपने patterns भी बना के देखेंगे, बट पहले मैं आप लोगों को ये color swatches बताना चाह रहा हूँ। सो color swatches का एक सबसे मेन एडवांटेज ये है कि आप फॉर एग्जांपल ये एक प्रोजेक्ट आप कर रहे हैं, कोई ब्रोशर डिज़ाइन कर रहे हैं या पोस्टर डिज़ाइन कर रहे हैं और आपने एक कलर स्कीम बनानी है, राइट। सो आप सिंपली यहाँ से एक न्यू कलर ग्रुप बना सकते हैं, ठीक है। आप इस कलर ग्रुप का नाम रख लें जैसे माय कलर्स, ठीक है। और ये यहाँ पर देखें बाय डिफ़ॉल्ट ये इसने एक कलर खुद उठा लिया और ये कलर कौन सा था जो यहाँ पर इस वक्त करंटली मेरे पास मौजूद था, ठीक है। मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ तो अभी हमें यहाँ पर ये कलर नहीं चाहिए। हाँ, अलबत्ता ये है कि आप जो भी कलर बनाते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने ये कलर बनाया और इसको सेलेक्ट कर लें, मैं यहाँ पे एक कलर ही बना रहा हूँ, ज़रूरी नहीं वैसे इसको सेलेक्ट करें, आप वहाँ से भी कलर बना के डायरेक्टली यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सो, ये कलर मैंने बनाया हुआ है, मैंने इसको क्लिक किया और यहाँ से आके मैं कर रहा हूँ न्यू, ठीक है। अब न्यू करने में देखें आपके पास क्या क्या ऑप्शंस दे रहा है। स्वॉच का नेम दे रहा है एक तो, सो मैं इसका नाम दे रहा हूँ डीप डल रेड, ठीक है। आ, नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। प्लस यहाँ नीचे आपके पास ऑप्शन आ रहा है प्रोसेस कलर या स्पॉट कलर। तो अगर अच्छा, what is process and spot colour, मैं आपको बता दूं, प्रिंटिंग में एक चीज़ होती है प्रोसेस प्रिंटिंग, जिसमें सी एम वाई के को मिला करके ये कलर्स बनाए जाते हैं, ठीक है। एक और चीज़ होती है आपके पास स्पॉट कलर। स्पॉट कलर ये होता है कि जो आपके पास स्पेशल इंक्स होती हैं, फॉर एग्जांपल पेंटोन एक कंपनी है, अगर आप थोड़ा गूगल कर लीजिएगा कि व्हाट इज पेंटोन, पेंटोन के अपने स्पेशल इंक्स आती हैं, इसके अलावा एक दो और कंपनीज हैं, बट मोस्ट मोस्टली जो कॉमन है वो पेंटोन है, राइट। सो अगर आप स्पॉट कलर रखना चाह रहे हैं आप इसको स्पॉट कलर बता सकते हैं, एंड देन आप यहाँ से, अ, जो भी वैल्यूज आप देना चाहें आप दे सकते हैं। बहरहाल स्पॉट कलर के बारे में मैं इतना बता दूं, वो किसी और से मिलकर नहीं बनता, उसकी एक खास इंक होती है, वो एक अक-, अकेला कलर चल रहा होता है, राइट। नाउ लेट्स से अगर हम इसको स्पॉट कलर करना चाह रहे हैं या प्रोसेस कलर करना चाह रहे हैं, let's keep it for now, हम इसको प्रोसेस कलर ही रख रहे हैं। प्लस यहाँ पर देखें एक ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है कि आप इसको ग्लोबल करना चाह रहे हैं या नहीं। uh, अब ये ग्लोबल क्या चीज़ है इसको मैं थोड़ी देर में आप लोगों को समझाता हूँ कि क्या है, क्या काम करता है। ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा जब आप अपना पूरा आर्टवर्क बना लेंगे। उसके बाद अगर आपको सबके कलर्स अचानक से एक साथ ही चेंज करना है तो आप बहुत इजीली यहाँ से चेंज कर सकते हैं अगर आपका ये ग्लोबल चेक लगा है तो, ठीक है। So let's keep it this way, मैं इसको ग्लोबल पे ही रख रहा हूँ और ओके कर रहा हूँ। सी यहाँ पर आपके पास ये एक कलर आ गया। और याद रखें ग्लोबल जब भी आप करते हैं आपके पास ये इस तरह से सिंपल सा एक कलर आ रहा होता है, ठीक है ना। दूसरा कलर मैं अगर बना रहा हूँ, लेट से मैं इसी में एक ये पिंक कलर ले रहा हूँ, ठीक है। एंड ऑल्दो इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है, बट यस मैं यही कलर ले रहा हूँ। और यहाँ से आके मैं, याद रखें आप इसको ज़रूर चेक सेलेक्ट कीजिएगा एंड देन फिर आप आके यहाँ से न्यू कीजिएगा और मैं इसका नाम दे रहा हूँ sharp pink and make it global and okay. ये आपके पास दूसरा कलर आ गया, ठीक है। आ, तीसरा कलर मैं एक और ले रहा हूँ, लेट से मैं ये वाला ग्रीन ले रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ से आके मैंने न्यू किया और इसका भी नाम मैंने दे दिया कुछ लाइम ग्रीन एंड ग्लोबल। हाँ, अब देखें, सॉरी, इसको उठा करके यहाँ लेकर आना है आपने। अगर ये आप कभी इस तरह से कर ले कि वहाँ चला जाए तो प्लीज़ आप ड्रैग करके यहाँ पर ला सकते हैं अपने ग्रुप में। अब इस ग्रुप का फ़ायदा क्या है, राइट। लेट से मैं आ, कोई डिज़ाइन बना रहा हूँ और डिज़ाइन बड़ा सिंपल सा है कि कुछ सर्कल्स हैं, ठीक है, एंड लेट्स अलाइन देम। या ये ज़रूर देख लिया करें कि आप अलाइन टू आर्ट बोर्ड तो नहीं कर रहे हैं। आ, या ये आ, मैं आपको बता दूं, सॉरी मैं आपको पहले नहीं बताया था, बट यहाँ अलाइन के पैनल में आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से शो ऑप्शंस करें और अलाइन टू आप बता दें कि सिलेक्शन पे। लास्ट टाइम मैंने कुछ काम कर रहा था तो मैंने अलाइन टू आर्ट बोर्ड किया हुआ था। बहरहाल इसको आप अलाइन टू सिलेक्शन रखें। अलाइन टू आर्ट बोर्ड रखेंगे तो आपके इस आर्ट बोर्ड के साथ ये अलाइन कर रहा होगा कि लाइक अगर मैं बॉटम करूंगा तो बिल्कुल नीचे ले आएगा, राइट। सो मैं इसको अलाइन टू सिलेक्शन करके मैंने ये चीज़ की है, right. And, uh, just remove these strokes. Now इसमें मैं ये मरून कलर रख रहा हूँ या रेड, जो डीप रेड था हमारा, यहाँ पे ये पिंक रख रहा हूँ और यहाँ पे ये मेरा ग्रीन ऑलरेडी सेलेक्टेड है। अब फॉर एग्जांपल ये मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया और इसको मैं, आ, कई जगहों पर सपोज यूज कर रहा हूँ, मैंने इसकी मल्टीपल कॉपीज ले ली, ठीक है। अब होना यह है कि, अ, मिसाल के तौर पर मुझे लग रहा है कि यार ये ग्रीन बहुत ऑड लग रहा है, राइट, और मुझे इसको चेंज करना है। तो ऑब्वियसली देखिए यहाँ से तो ये चेंज नहीं हो रहा, अगर मैं इसको करूँगा तो ये बहुत से बहुत क्या होगा कि ये हल्का हो जाएगा कि कितना परसेंट आपको ये यूज़ करना है। बहरहाल मैं ये नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ ये ओवरऑल ग्रीन जहाँ जहाँ यूज़ हुआ है वो चेंज हो जाए किसी और कलर में। सो आप सिंपली ये करें कि इस जो, अ, स्वॉच का जो ये छोटा सा थंबनेल दिया हुआ है इस पर डबल क्लिक करेंगे एंड, अ, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लें कोई दूसरा कलर, ठीक है। आप प्रीव्यू भी ऑन कर लो ताकि आपको डायरेक्टली यहाँ पर रिजल्ट दिखता रहे, सही। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पिंक ही ले रहा हूँ और बहुत लाइट सा पिंक, ठीक है, ये, और, अ, बहुत लाइट पिंक, सी कुछ भी नाम रख सकते हैं आप, ठीक है। And it's a global thing, okay करें। आपके देखें हर जगह जहां जहां वो ग्रीन यूज हुआ हुआ था उसने रिप्लेस कर दिया इस पिंक से। सो ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज है कि आप अपने आर्टवर्क में कहीं पर भी, अ, जहां पर आपने आपकी फाइल में ये कलर यूज किया वो ऑटोमेटिकली सब जगह खुद चेंज हो जाएगा, आपको सिर्फ यहाँ से चेंज करना होगा, राइट। एक काम। दूसरी बात कि, अ, एक और मैं बता दूं कि अगर कोई कलर ग्लोबल नहीं है, फॉर एग्जांपल मैंने ये कुछ सर्कल बनाए और इनमें मैं <clears throat> कोई ऐसा कलर ले रहा हूँ जो कि ग्लोबल नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं एक नया कलर बना रहा हूँ एंड, uh, लेट्स से ये अजीब सा ग्रीन, एंड, uh, मैंने इसको भी इसी ग्रुप में ऐड कर दिया, ठीक है, बट इसको मैं ग्लोबल नहीं कर रहा हूँ, ओके कर दें। सी प्रॉब्लम यह है कि अगर ये ग्लोबल नहीं होगा तो मैं डबल क्लिक करके जब भी चेंज करूंगा सिर्फ ये चेंज होगा, मेरा आर्टवर्क में कलर चेंज नहीं होने वाला। सो मेक श्योर कि अगर आप, अ, अपने Swatches खुद बना रहे हैं तो ग्लोबल बनाएं, राइट। तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। एक दूसरी बात, सिमिलरली आपके पास ग्रेडियंट्स भी मौजूद हैं, आप ग्रेडियंट्स का भी Swatches बना सकते हैं। सो एंड, uh, ग्रेडियंट आप सिंपली इस तरह से कर सकते हैं कि आप अपना, uh, ग्रेडियंट का पैनल खोल लें। <clears throat> सपोज ये एक ग्रेडियंट बना हुआ है और, uh, मैं इसको सिंपली यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ तो ये आपके पास यहाँ पर ऐड होता जाएगा, ठीक है। एंड, uh, मैं इसमें ज़्यादा इतनी डिटेल्स नहीं देना चाह रहा, बस इसको आप यूँ समझ लें कि आप जब भी ग्रेडियंट बनाएं यहाँ पर रख लें, आपको <clears throat> बार बार ग्रेडियंट बनाने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है।
नाउ तीसरी टाइप का जो स्वॉच आता है वो है आपके पास पैटर्न स्वॉच। अच्छा जी, पैटर्न स्वॉच क्या चीज़ है? पैटर्न स्वॉच ये होता है कि आप कोई डिज़ाइन बनाएं और वो एज अ टाइल, जैसे फ्लोर पे टाइल्स लगते हैं या वॉल्स पे टाइल्स लगते हैं, आपका जो भी डिज़ाइन होता है वो रिपीटेडली चल रहा होता है, सही है। सो आप यहाँ पे बहुत आसानी के साथ अपने भी patterns बना सकते हैं। मैं एक बहुत सिंपल सा पैटर्न आपको बना के दिखा रहा हूँ। लेट से एक हमारे पास बॉक्स है एंड इस बॉक्स में ये कलर है और इस बॉक्स के अंदर एक स्टार बना हुआ है। So it's a very simple design, मैं बहुत ज़्यादा बड़े डिटेल वाला कुछ भी नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> ना अलाइन ज़रूर कर लीजिएगा। ना देखें, अगर इसको आप हंड्रेड परसेंट देखें तो ये इसका ये साइज़ है, मैं इसको और थोड़ा सा छोटा करना चाह रहा हूँ, राइट। इसको अगर मैं ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप करूँगा तो ये देखें आपके पास एक पैटर्न बना हुआ आ गया। अब इस पैटर्न का काम क्या है, आप जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं आप उसके अंदर इसको फिल कर सकते हैं, सही है। फिल ऊपर रखिएगा, स्ट्रोक में भी, वरना फिल हो सकता है ये, ठीक है। सो मैंने जैसे यहाँ क्लिक किया तो ये आपके पास एक पैटर्न बना हुआ आ गया लाइक दिस। लेकिन अगर आप गौर से देखें तो इस वक्त ये आपके स्टार्स जो हैं एक लाइन में चल रहे हैं, लाइक रोज एंड कॉलम्स, या लाइक ये वर्टिकली रोज होती कॉलम्स होते हैं और ये हॉरिजॉन्टली आपके रोज कहलाती हैं। मगर मैं चाह रहा हूँ कि ये थोड़ा सा इस तरह से हो कि ये वाले यहाँ सेंटर में आ जाए, सर दो के बीच में यहाँ पर एक आ रहा होगा, फिर यहाँ पर दो आ रहे होंगे एंड सो ऑन, इस तरह से पूरा पैटर्न बना हुआ। तो ये बाय डिफॉल्ट तो ये आपको यूं ही ग्रिड में बना के देगा। अगर आप इसको एडिट करना चाह रहे हैं तो फिर सिंपली आप इस पे ये करें कि जो थंबनेल बनी हुई आ रही है इस पर डबल क्लिक करें, आपके पास एक प्रीव्यू ऑन हो जाएगा, साथ ही साथ आपके पास ये एक pattern options खुला हुआ आ जाएगा, ठीक है। इस पैटर्न ऑप्शन में अगर आप यहाँ देखें तो टाइल टाइप आपके पास आ रहा है ग्रिड। अगर आप ग्रिड की बजाय इसको ब्रिक बाय रो कर लें तो ये अब देखें ये बिल्कुल वैसी ही सेटिंग होगी जैसे मैं कह रहा था। वैसे उसके अलावा आपके पास ब्रिक बाय कॉलम भी है एंड हेक्स बाय कॉलम भी है, हेक्स बाय रो भी है। ऑब्वियसली हम इनको यूज़ नहीं करेंगे, हमें इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, इसको हम ये हम थोड़ी देर में देखते हैं। बहरहाल इसके लिए मैं समझता हूँ कि आप ब्रिक बाय रो कर लें एंड जब आपको लगे कि हाँ जी फाइनलाइज हो गया तो यहाँ ऊपर देखिएगा, मैं ज़रा सा जूम करके दिखा दूँ, ये आपके पास done, save a copy and cancel के ऑप्शन आ रहे हैं। तो इसमें से मैं सिर्फ डन कर रहा हूँ एंड जूम आउट करें। सो दिस इज इट। ये आपका एक बड़ा आसानी के साथ बहुत ही खूबसूरत सा एक पैटर्न बन गया, ठीक है ना। इसी चीज़ को यूज़ करते हुए मैं एक और पैटर्न आप लोगों को बना के दिखा रहा हूँ। ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ज़ाहिर है हमने अभी तक brick by row and brick by column देखा है, तो लेट्स सी हम और क्या बना सकते हैं। <clears throat> सो मैंने एक हेक्सागोन बनाया, राइट, और हेक्सागोन में भी आ, मैं इनकी कॉपीज ले रहा हूँ और उनको छोटा करता जा रहा हूँ, ठीक है।
ऑलराइट, इन सबको मैं अलाइन कर रहा हूँ और देख लें थोड़ा सा साइज में डिफरेंस आ रहा है, मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ। नाउ इसमें मैं कलर ले रहा हूँ ये, ये एंड ये, ठीक है, और इसके मैं स्ट्रोक्स भी हटा रहा हूँ, ठीक है जी। सो ये एक, अ, बड़ा सिंपल सा मेरे पास एक, अ, पैटर्न बना हुआ आ गया है। मैं इसकी इसको सिंपली ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ। नाउ अगर मैं एक बॉक्स बनाता हूँ और उसमें ये पैटर्न फिल करता हूँ तो देखिए बड़ा अजीब सा, सॉरी देखें स्ट्रोक में आ गया, फिल ऊपर रखें एंड, अ, बड़ा अजीब सा ये पैटर्न आ रहा है। नाउ अजीब सा क्यों है? वैसे अच्छा है, इतना बुरा भी नहीं है। अ, अजीब सा इसलिए है कि यहाँ पर ये जो पीछे वाइट दिख रहा है, मैं नहीं चाह रहा था कि ये वाइट आए, और ये एक्चुअली वाइट नहीं है, ये ट्रांसपेरेंट है, राइट। सो अब क्या कर सकते हैं हम इसको, हम इसको जाके करेंगे एडिट, सही। सिंपली इसकी थंबनेल पर डबल क्लिक करेंगे और सीधे से आपको ये प्रीव्यू दिखा रहा है। एंड, uh, यहाँ से अगर आप ग्रिड के बजाय अब हमारी बारी आ रही है हेक्स बाय कॉलम, सही है ना। हेक्स बाय कॉलम क्यों, हेक्स बाय रो क्यों नहीं? क्योंकि हेक्स बाय रो, अ, थोड़ा सा डिफरेंटली यूज होगा। लाइक अगर आपने रोटेट करके रखा होगा, लाइक उसका पॉइंटेड पार्ट ऊपर हो, तब आप ये यूज करेंगे, अदरवाइज आप हेक्स बाय कॉलम करेंगे। सो आई बिलीव ये यहाँ तक के तो अच्छा लग रहा है, इसको सिंपली डन करें एंड दैट्स इट। ये आपका एक बहुत ही मज़ेदार सा, अ, हनी कोम्ब वाला पैटर्न बन गया है, ठीक है। तो आई होप ये आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा, अगर कभी आप ये हो कि आप इसको रिसाइज करें और आपके patterns इस तरह से ख़राब हो जाएं, सो डोंट वरी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका पैटर्न दोबारा सही हो सकता है। आप जाकर के दोबारा इस थंबनेल पे क्लिक कर दें, ये बिल्कुल आपका पैटर्न सही हो जाएगा, ठीक है। नाउ illustrator आपको कुछ एक छोटा सा बोनस भी देता है, और वो बोनस क्या है कि आपके पास कुछ बने बनाए Swatches की लाइब्रेरीज मौजूद हैं। अगर आप विंडो के पैनल में जाएं और यहाँ नीचे आ जाएं, सही है, यहाँ देखें ये रहे आपके पास स्वॉच लाइब्रेरीज, आपके पास बेतहाशा कलर स्कीम्स बनी हुई रखी हुई हैं। सो लाइक, uh, ये पेंटोन के कलर्स हैं, uh, जो मैंने जैसे बताया था कि स्पॉट कलर्स में यूज़ होते हैं, एंड, uh, इसके अलावा भी हैं, सही है, ये कलर बुक्स के अंदर है, खैर उसको छोड़ दें, अभी उसकी हमें ज़रूरत नहीं है। बहरहाल कलर प्रॉपर्टीज़ अगर आप देखें, bright, cool, dark, desaturated, light, saturated, soft. So मुझे अगर सॉफ्ट कलर्स चाहिए इस पर आप क्लिक करें, ये आपके पास सारे सॉफ्ट कलर्स आ रहे होंगे, बड़े पेस्टल से बहुत ही सॉफ्ट से कलर, कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट कलर्स हैं वैसे तो। आ, अगर आपको थोड़ा और डिफरेंट चाहिए सीरियस, लेट्स से मैं अर्थ टोन्स में जा रहा हूँ, ये आपके पास और आगे कलर स्कीम्स, तो ये एक पूरा एक पैनल आपके पास आया हुआ और इसमें डिफरेंट आपके पास कलर्स, इस कलर्स की स्कीम्स पूरी बनी बनाई आपको मिल रही होती हैं। आप इनको यूज़ कर सकते हैं अपने आर्टवर्क में। और किस तरह से यूज़ करेंगे मैं आपको बता दूं कि ये जैसे जैसे फोल्डर्स बने हुए ये पूरी पूरी एक कलर स्कीम है। कलर स्कीम्स क्या होती हैं, किस तरह से यूज़ होती हैं, मैं कलर थ्योरी में बहुत डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूँ इंशाल्लाह। सो उस वक्त हम इसको देख लेंगे कि क्या और हम इसके अंदर क्या कर सकते हैं, ठीक है। एनीवेज, आपके पास patterns के भी कुछ Swatches दिए हुए हैं बने बनाए। सो स्वॉच लाइब्रेरीज में जाएं एंड then सी यहाँ पर आपके पास patterns दिए हुए हैं, ये रहे। सो बेसिक ग्राफिक्स हैं, डेकोरेटिव है, नेचर है। लेट्स से मैं अगर डेकोरेटिव में जाता हूँ एंड डेकोरेटिव लेगेसी में जा रहा हूँ, सीधे यहाँ पर आपके पास बहुत ही इंटरेस्टिंग से, बहुत मज़े से कुछ बहुत छोटे छोटे से और बहुत डेलिकेट से patterns बने हुए हैं। प्लीज़ इनको हल्का मत लीजिएगा, बहुत काम की चीज़ें हैं और बहुत अच्छे से आपको रिजल्ट्स मिल रहे होते हैं, राइट। सो आई होप कि ये आप लोगों को थोड़ी सी क्लास यूज़फुल लगी होगी और बहुत छोटी लगी होगी, यकीनन मुझे पता है मैं यूजुअली अपनी क्लासेस बहुत लंबी रखता हूँ, बट मैंने एक चीज़ और नोट की है कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि सर क्लास बहुत लंबी होती है, और ये भी मुझे लगा कि हाँ कुछ लोग ज़ाहिर पूरी नहीं देख रहे हैं, स्किप करके जा रहे हैं, मुझे अंदाज़ा हो रहा है। बट देखें जो टॉपिक जिस तरह का होगा उतना मैं टाइम लूँगा। ये टॉपिक थोड़ा सा छोटा था एंड आई बिलीव कि इसमें भी आपके पास करने को बहुत कुछ है, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। और जो कम्युनिटी ग्रुप है हमारा Facebook पे GFXMentor कम्युनिटी, उस पर आप आएँ, अपना काम सबमिट कराएं और लोगों से शेयर करें, ठीक है। सो uh, देखें उसमें फ़ायदा ये होता है कि आपको थोड़ा सा uh, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ जी दूसरे लोग भी कर रहे हैं। और प्लीज़ शर्माइएगा नहीं अगर आपका काम आपको लगता है कि बुरा है, वो सिर्फ आपको लगता है कि बुरा है, बुरा नहीं है आपका काम, सबका बहुत अच्छा काम है, राइट। सो आई होप मैं आप लोगों का काम वहाँ पर मज़ीद देखूंगा, राइट। सो अच्छा, अब ये है कि इस वीडियो के बाद मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ ब्रशेस की वीडियो, और ब्रशेस में हम बहुत ही मज़ेदार किस्म के कस्टम ब्रशेस बनाएंगे, ठीक है। मेरे पास अभी टूल्स कुछ बाकी हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ये बहुत ज़रूरी हैं। Swatches जैसे आज आप लोगों ने देखा, नेक्स्ट क्लास में आप लोग ब्रशेस देखेंगे। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और प्लीज़ देखते रहें और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताएं कि मेरा चैनल आके देखें, बहुत कुछ सिखा रहा हूँ, राइट। Thank you.